Hello friends, welcome in the tag. और दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके सामने एक इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त वीडियो जो कि है dinosaurs के बारे में। और अगर आप सोच रहे हो कि मैं dinosaurs के अंत या उनकी एक्सटिंक्शन के बारे में बात करूंगा, तो दोस्तों ये चीज़ें तो आज की डेट में आपको एक छोटा बच्चा भी बता देगा कि dinosaurs का अंत यानी कि उनकी एक्सटिंक्शन कैसे हुई। बेसिकली आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आज के dinosaurs क्यों नहीं उड़ते। तो दोस्तों आपके माइंड में ये सवाल आ रहा होगा, ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि dinosaurs तो आज की डेट में है ही नहीं, तो वो उड़ कैसे सकते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि जो हम आज की डेट में क्रोकोडाइल्स देखते हैं वो बेसिकली जुरासिक एरा से लेकर आज तक चेंज हुए ही नहीं, वो वैसे के वैसे reptiles हैं जो वो उस टाइम पे थे। तो बेसिकली हम इनको आज के dinosaurs मान के चल सकते हैं। और भी सिनेरियो में देखें तो आज की डेट में हमारे पास जो बिगेस्ट से बिगेस्ट बर्ड है वो है ऑस्ट्रिच और सेकंड है कीवी। काफ़ी बड़े बर्ड्स हैं लेकिन ये उड़ नहीं पाते। उड़ने के लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक तो हमारी जो एयर डेंसिटी होती है, एटमॉस्फेरिक डेंसिटी होती है, वो साथ देती है। दूसरा जो बर्ड्स होते हैं उनकी न्यूमेटिक बोन्स होती हैं। न्यूमेटिक मतलब उनकी बोन्स अंदर से खोखली होती हैं। खोखली बोन्स होना उड़ने के लिए काफ़ी हेल्पफुल है, लेकिन जब तक एटमॉस्फेयर प्रॉपर साथ ना दे तो बर्ड उड़ नहीं सकता। जैसे कि जुरासिक एरा में हम देखते थे कि बहुत बड़े बड़े dinosaurs होते थे जो कि आज के एलिफेंट से कई गुना बड़े होते थे, और ऐसे बड़े dinosaurs भी होते थे जो कि उड़ने में कैपेबल थे। लेकिन आज की डेट में हमारे पास इतना बड़ा कोई भी बर्ड या रेप्टाइल नहीं है जो कि उड़ पाए। तो बेसिकली मैं शुरुआत करूंगा वीडियो की। बेसिकली जो हम आज दो थ्योरीज पे बात करने वाले हैं, जो दो कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात करने जा रहे हैं, वो है एटमॉस्फेरिक डेंसिटी यानी कि एयर डेंसिटी और दूसरा है ऑक्सीजन कंसंट्रेशन। तो दोस्तों सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा past में, यानी कि earth जब बनना शुरू हुई थी। earth के बनने के बाद एटमॉस्फेयर में बहुत सारी चेंजेस आई। पहले तो एटमॉस्फेयर था ही नहीं, लेकिन धीरे धीरे जब वो बनना शुरू हुआ तो जुरासिक एरा के टाइम पे ये जो हमारा एटमॉस्फेरिक डेंसिटी थी वो काफ़ी ज़्यादा थी। ये चीज़ प्रूव करती है तब के जो हमें फॉसिल्स मिले हैं dinosaurs के वो बहुत ही बड़े साइजेस के थे, और तब के जो हमारे पास जिम्नोस्पर्म कैटेगरी के प्लांट्स होते थे वो भी बहुत बड़े बड़े साइजेस के होते थे। तो बड़े बड़े साइजेस का कोरिलेशन यहाँ पे क्या है एटमॉस्फेरिक डेंसिटी का। तो हम इसे अगर एक एग्जाम्पल के साथ समझें तो बड़े इजीली समझेंगे। अगर एयर की डेंसिटी ज़्यादा होगी तो एनिमल्स का साइज़ ज़्यादा होगा। वो कैसे होगा? अगर एयर डेंसिटी ज़्यादा होगी तो रेजिस्टेंस एयर में ज़्यादा होगा, यानी कि ड्रैग ज़्यादा होगा। इसका मतलब कि किसी भी एनिमल में एनिमल को उस कंडीशन में सर्वाइव करने के लिए मसल एक्टिविटीज़ ज़्यादा करनी पड़ेगी। इसका मतलब ये भी हुआ कि मसल पावर ज़्यादा होगी उन एनिमल्स की। अगर मसल पावर ज़्यादा होगी तो ऑटोमेटिकली उनकी बॉडी का साइज़ धीरे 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 बढ़ना शुरू हो जाएगा। जो हमारी सेकंड थ्योरी है ऑक्सीजन कंसंट्रेशन की, अगर आज की डेट में हम बात करें तो ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन एयर में ट्वेंटी परसेंट के अराउंड है, लेकिन आज से three hundred million years ago जो ऑक्सीजन की डेंसिटी थी, कंसंट्रेशन थी, वो थी near about thirty percent. Thirty percent का मतलब ये है ज़्यादा ऑक्सीजन मतलब higher rate of metabolism. Metabolism हमारी बॉडी में कुछ रिएक्शंस होते हैं, ब्रेकडाउन और बिल्डिंग अप रिएक्शंस, जो कि मिलाकर हमें मेटाबॉलिज्म प्रोवाइड करते हैं। बेसिकली जिस जिस एनिमल का मेटाबॉलिज्म जितना ज़्यादा हाई होगा वो एनिमल उतना ज़्यादा एक्टिव और उतना ज़्यादा फास्ट होगा। लेकिन हमारी जो पहली थ्योरी है वो यहाँ पे ज़्यादा एक्सेप्टेबल थ्योरी है, जो कि है एटमॉस्फेरिक डेंसिटी की। तो दोस्तों अगर आज की डेट में हम अगर देखें तो सी में हमारे पास सबसे बड़ा मैमल है, वो है ब्लू व्हेल। और अगर मैं आपको कहूँ कि ब्लू व्हेल उड़ पाती है, एक पेंगुइन उड़ पाता है, तो क्या आप मानोगे? ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि हाई डेंसिटी एटमॉस्फेयर में उड़ना। एक व्हेल, एक डॉल्फिन, एक पेंगुइन पानी में ऐसे ही उड़ते हैं। मेरे कहने का मतलब फ्लोट करते हैं, स्विम करते हैं, जैसा कि कोई हवा में उड़ रहा हो। अगर हम कुछ मिनट के लिए इमेजिन करें कि हवा की डेंसिटी पानी के इक्विवेलेंट हो जाए तो एक बड़े से बड़ा एनिमल भी हवा में ईजिली फ्लोट कर पाएगा। इसका मतलब कि वो उड़ पाएगा। तो मुझे लगता है कि आप इस एग्जाम्पल से कुछ ज़्यादा समझ पाए होंगे कि तब के डायनासोर इतने बड़े क्यों थे और वो उड़ पाते थे तो कैसे उड़ पाते थे। हमारे आज के एनिमल्स इतने ज़्यादा कंपैरेटिवली बड़े नहीं हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि आज का हमारा जो एटमॉस्फेयर है वो लार्ज साइज ऑफ एनिमल्स को सपोर्ट करता ही नहीं है। अगर वो बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो वो एलिफेंट्स की तरह लथार्जिक, सुस्त एनिमल्स हो जाते हैं। बड़े एनिमल्स जितने होते जाएंगे वो सुस्त होते जाएंगे, क्योंकि हमारा एटमॉस्फेयर जो डेंसिटी है वो सपोर्ट ही नहीं कर पाता इतने बड़े एनिमल्स को सर्वाइव करने के लिए या उनको एवोल्यूट होने के लिए। तो दोस्तों एट लास्ट आने वाला टाइम जो हमारा एटमॉस्फेयर होगा वो बहुत सारा चेंज होता रहेगा, बहुत सारे हमारे परिवर्तन आते रहेंगे, बहुत सारी अलग अलग तरह की एवोल्यूशंस होती रहेंगी और अलग अलग तरह के एनिमल्स बनते रहेंगे और एक्सटिंक्ट भी होते रहेंगे। और इसको देखने के लिए शायद तब तक हम यहाँ पे ना हों। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते रहेंगे। Thank you friends.